अगर ध्यान से देखें इसको, ये जो आप ये ईथर वाली देख रहे हैं ना, अगर इसमें हम लोग alkyl halide R C L या बी आर की रिएक्शन कराते हैं तो उसको हम लोग विलियम संश्लेषण बोलते हैं, ठीक है। स्पेशल नेम इसका क्या है, विलियम संश्लेषण, ठीक है, या सिंथेसिस इंग्लिश में बोलते हैं। और इसके बाद अगर हम लोग यही चीज़ ये जो आपके क्या नाम है ये एमीन्स हैं, तो इसको हाफमान अमोनोलिसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाफमान अमोनोलिसिस। यही अगर इसी चीज़ से रिएक्शन कराई जाए तो। और इसी में अगर हम लोग ये जो साइनाइड वाला आप देख रहे हो, ये ये साइनाइड वाला, तो साइनाइड में इसी में अगर हाइड्रोलिसिस करा दिया जाए, कंसनट्रेटेड एच सी एल ले लेंगे तो आपका जो है एमाइड ग्रुप बन जाएगा C O N H two, C O N H two. और अगर यही हम लोग डाइल्यूट एच सी एल ले लेंगे, डाइल्यूट एच सी एल ले लेंगे तो हमारा क्या फॉर्म होगा, सी डबल ओ एच होगा। इसी को बेंडिस रिएक्शन क्या बोलते हैं, बेंडिस, ठीक है। ये प्रोसेस आप याद रखिएगा, कुछ स्पेशल नेम है इनके, ठीक है। तो इनसे आसानी से इनको चीज़ों को समझा जा सकता है, ठीक है। मैंने आपको अपने वीडियो में हेलो एल्केन्स की प्रिपरेशन और उनके केमिकल प्रॉपर्टीज़ बताई हैं, तो कुछ मैंने बेसिक बोले थे कि आपको याद होने चाहिए ग्रुप, तो देखिए मैं इसीलिए लेकर आया हूँ आपको ये चीज़ें और इनके विषय में थोड़ी जानकारी होगी अगर, तो आप अच्छे से किसी भी रिएक्शन को आपने कभी भी पहले नहीं देखा होगा, आप उसको बेहतर ढंग से कर पाएंगे। तो इन चीज़ों को समझ लेते हैं, सारा सार इसी में छुपा हुआ है। कुछ देखिए जैसे ये एन ए ओ एच है, के ओ एच है या आपका मॉइस्ट, यानी हमेशा क्या करेंगे ओ एच को जो है रिप्लेस कर देंगे सी एल से। जैसे आपके पास already R single bond I लिखा हुआ है, इसकी रिएक्शन अगर हम इनसे किसी से करा देंगे तो ओ एच जो है रिप्लेस हो जाएगा और आपका एक एल्कोहल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। ये आपका इसमें जो है और प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, एल्कोहल। ये इस तरीके से शॉर्टकट में समझा जा सकता है इसे। अब इन्हीं में से कुछ रिएक्शनों के स्पेशल नाम हैं जो हम लोग अलग पढ़ते हैं, विलियम संश्लेषण, ठीक है, बेंडिस रिएक्शंस, इस तरीके से। तो इनका सही से क्या मतलब है, जैसे अब ये वाला आप देख सकते हो, ये क्या है, वाटर। अगर वाटर की प्रेजेंस होगी, किसकी होगी, वाटर की, तो एच टू ओ जो होगा वो क्या करेगा, न्यूक्लियोफिलिक यानी निगेटिव वाले के, क्योंकि इसमें एक लोन पेयर एच टू ओ में हमने आपको कल बताया था, इसमें क्या होता है, एक लोन पेयर होता है, ठीक है। इसमें एक नहीं कई होते हैं, ठीक है, आपके चार होते हैं लोन पेयर, मतलब दो लोन पेयर होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन होते हैं अनपेयर्ड। तो ये जो दो लोन पेयर हैं ये देने के लिए किसी भी रीजन को ट्रांसफ़र करने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है वो किसके तरीके बिहेव करेगा, न्यूक्लियोफिलिक यानी आपका नाभिक स्नेही अभिकर्मक की तरह करेगा। तो ये सारे आपके नाभिक स्नेही अभिकर्मक ही लिखे हुए हैं, ठीक है। तो इनको ध्यान रखिएगा, ये सारे, ये है O H hydroxide, H two O, O R, कहीं रिएक्शन होगी तो आपको यहाँ से ही इनको तोड़कर दिमाग लगाना है। ये एन एच थ्री हो गया, ये एमीन हो गया प्राइमरी, ये सेकेंडरी एमीन हो गया, ठीक है, ये साइनाइड हो गया। और देखिए ये ए जी सी एन मैंने शायद आपको गलत बता दिया था उसमें कि ए एन सी नहीं ए सी एन होगा, लेकिन नाइट्रोजन की तरफ से जब इसमें रिएक्शन होगी, अगर हम लोग रिएक्शन कराते हैं किसकी, C H three B R की, ठीक है, इससे तो क्या होगा कि ये जो इस तरफ से है ये वाला पार्ट आके इस पर अटैक करेगा, तो इस वजह से ये वाला पार्ट इस ए जी बी आर के साथ निकल जाएगा, तो जो है आपका आइसोसाइनाइड बन जाएगा, यानी ये प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। ये आपको पिछले वीडियो में मैं, मैं थोड़ा गलत मैंने बता दिया था, एन सी से रिएक्शन करा दी थी, तो जल्दबाजी में मैंने लिख दिया था उसमें, ठीक है। इसके बाद इसी तरीके से आप इन चीज़ों को भी देख सकते हैं कि जैसे एन ओ टू बोल देते हैं हम लोग, A G N O two silver nitrate. तो ये देखिए सिल्वर जो नाइट्राइट है, नाइट्रेट है, तो ये कैसे जुड़ा है, आप इसको ध्यान से देखिए। इसमें जो ऑक्सीजन का पेयरिंग है वो कोई इस तरीके से है, ठीक है। नाइट्रोजन से पहले एक ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है डबल बॉन्ड से, एक ऑक्सीजन फिर उससे ऑक्सी, ए, ए, सिल्वर, तो ये एक लोन पेयर है। तो जब भी ये कहीं अटैक करेगा तो आपका ये पार्ट ब्रेक होगा और ये जाके पार्ट आपका अटैक करेगा, ठीक है ना। अब इससे जो बनेगा तो वो क्या जनरेट होगा, N O two minus generate होगा, एक लोन पेयर इसमें होगा। तो ये जो चीज़ जनरेट होगी यही जाकर अटैक करेगी। तो यहाँ पर न्यूक्लियो जो है कैसा है, न्यूक्लियोफिलिक यानी नाभिक स्नेही अभिकर्मक है। तो ये जब किसी एल्किल हैलाइड के पास जाएगा, आप ध्यान रखें सब चीज़ें ए जी सी एल, ये C H three C L या इनके लिए की जा रही है। अब इसमें जो है हम लोग क्या करेंगे, जैसे इसमें सिंपल सा होगा तो एन ओ टू ग्रुप जुड़ जाएगा और आपका क्या बन जाएगा प्रोडक्ट में, आर एन ओ टू। तो ये चीज़ें अगर आप समझते हो तो आप बहुत अच्छे से ये कर पाओगे और आपको क्या मिल जाएगा, नाइट्रो एल्केन मिल जाएंगे। मतलब सीधी सी चेन, जैसे अगर आपके पास आर की जगह पर यहाँ मान लीजिए मैंने इसी से रिएक्शन कराई और आर में आपका यहाँ क्या लिखा था, C two H five ethyl chloride. तो एथिल क्लोराइड आपसे जब ये रिएक्शन करेगा तो ये क्या बना देगा, ethyl C two H five N O two, यानी इसको क्या बोलेंगे हम लोग, वैसे तो नाइट्रोएथेन क्या बोलेंगे आई यू पी ए सी नाम, क्योंकि इसका सफिक्स होता नहीं है, साइड होता है तो इसको हमेशा पहले ही बोलना पड़ेगा और मेन चेन ये रहेगी दो कार्बन की, तो एथ है तो एन है ना, क्योंकि सिंगल सिंगल बॉन्ड है तो नाइट्रोएथेन इसका नाम क्या हो जाएगा। और नहीं तो जनरल बोले तो क्या बोलेंगे, एथिल और नाइट्राइट, ठीक है ना, एथिल नाइट्राइट, ठीक। तो नाइट्रोएथेन इसका सबसे प्रचलित नाम है, याद रहेगा। बिल्कुल इसी तरीके से सिंपल ये आपकी कौन सी है, ये एस्टर, ठीक है, एसीटेट की है आपकी, और ये आपकी, ये आपका एसीटेट है, ठीक है, और ये आपका थायो है, ठीक है, याद रखिएगा ये थायो है। और ये आपका देखो एच एस लगा है तो इसको थायोल बोलते हैं हम लोग, ठीक है, और नहीं तो जनरल सिर्फ थायो बोल सकते हैं आप। और ये ठीक है, अगर इसमें आर जुड़ जाएगा तो ये ईथर हो जाएगा, ठीक है, नहीं तो आप थायो बोल सकते हैं, थायोल ईथर, ठीक है। फिर उस थायोल ईथर नहीं, सिर्फ थायो ईथर, ठीक है, थायो ईथर बोला जाएगा। इसके बाद ये डाइएजो है, ठीक है, कौन सा है, डाइएजो। तो इस तरीके के जो कंपाउंड मिलेंगे वो क्या होंगे, एजाइड उनको बोलेंगे हम लोग, क्या बोलेंगे, एजाइड, ठीक। ये ध्यान रखिए, इतना डाइएजोनियम आपने साल्ट पढ़ा होगा, डाइएजोनियम लवण, तो उसमें दो होते हैं और इसमें तीन हो गए तो डाई एजो हुए, यानी इनको डाई एजो नहीं सॉरी दो डाई एजो ग्रुप भी दो आ गए, तो हम लोग इसलिए इसको एजाइड पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? एजाइड। तो अब जो चीज़ आपने जिससे एल्किल हैलाइड जो भी आपने लिया है, मान लीजिए सी एच थ्री है, सी एच टू और सी एल से लिया है आपने या बी आर से लिया है, तो अब जब ये एथिल है तो आपका क्या बन जाएगा? एथिल एजाइड, ठीक है। इस तरीके से ये आपके जो है, अ, फॉर्मेशन ईजिली होगा। तो 12th में भी आपको सिर्फ इतना ही इसमें पढ़ना है, ठीक है, ज़्यादा नहीं है आपके पास। 12th में आपके पास केवल आप सिर्फ इतने कंपाउंडों को ध्यान रखेंगे तो आप रिएक्शन बड़े ईजिली कर लेंगे। ये कहीं पे भी हों, किसी भी रिएक्शन में हों, तो आप आसानी से सब्सटीट्यूट करा लेंगे कि किसको किसकी जगह पर रिप्लेस होना है, यानी बदलना है, ठीक है। और इनसे जो प्रोडक्ट बनते हैं वो फिक्स हैं कि अगर ये सी एन आएगा तो साइनाइड वाले बनेंगे और अगर एन सी आएगा तो आइसोसाइनाइड के प्रोडक्ट ही बनेंगे, ठीक है। अब ये एल्किल एथेन मेथेन प्रोपेन जो आर है, इस आर का मतलब जो भी है जो आपको दिया जाएगा कंपाउंड, आप उसकी जगह उसको वो बोल देंगे, ठीक है। ये देखिए थायोईथर और ये आपका, ठीक है, और ये एस्टर हैं। अगर ये आर दोनों साइड लग जाता तो एस्टर होता है, और सिर्फ अभी इसको बोलेंगे तो एसीटेट आयन ही बोलेंगे, ठीक है। ये आप लोग अच्छे से इसको एक बार देखिए, याद कर लीजिए, थोड़ा सा ऊपर के ज़रूर इतने याद कर लीजिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये थायोल वगैरह अगर आपको देखिए यहीं एक जानकारी मैं दे दूं कि जो गैस होती है हम लोगों की, उसमें C two H five S H ही होता है। सल्फर और ऑक्सीजन एक ही ग्रुप के कंपाउंड हैं, ठीक है, एलिमेंट्स हैं। तो इस जगह अगर ओ होता तो हम लोग एल्कोहल बोलते हैं, एथिल एल्कोहल, लेकिन यहाँ एस आ गया तो इसको हम लोग एथिल थायो एल्कोहल बोलेंगे या एथिल मर्केप्टाइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? एथिल मर्केप्टाइल, क्योंकि एस जब दो दिखाता है तो इसको थायो भी बोल देते हैं और सल्फाइड भी बोल देते हैं, ठीक है, याद रहे। तो ये एथिल मर्केप्टाइल है। हम लोगों के जो गैस सिलेंडर होते हैं उनमें दुर्गंध आए, महक आए, ठीक है, स्मेल वैसी इसकी बहुत ख़राब होती है, जैसे आप सिलेंडर घर में देखे होंगे गैस लीकेज में, तो ये ताकि लीकेज पता चल सके, क्योंकि जो, जो हम लोग में प्योर एलपीजी होती है तो एलपीजी में मो-, जो होते हैं वो प्रोपेन और ब्यूटेन करके ज़्यादा कंपाउंड होते हैं, तो उनमें ना तो कोई महक होती है और ना हम लोग उनको जान पाएंगे अगर लीकेज होगी, तो इसलिए आपका एथिल मर्केप्टाइल डाला जाता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। इसमें इतनी जानकारी रखते हैं, बाकी मेरे वीडियो आप प्लेलिस्ट पे जाइए, देखते रहिए, तो आपको काफ़ी जानकारी उसमें मिल जाएगी।